हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Agri knowledge 9198 पर। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम आपको Bsc agriculture 1st semester examination 2023-24 agriculture heritage का पेपर सॉल्व करवाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि आप Bsc Agriculture 1st semester के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाले। आप चाहे जिस भी विश्वविद्यालय से, अलीगढ़ विश्वविद्यालय, एटा विश्वविद्यालय या कहीं से भी, आगरा, कासगंज या कहीं के भी आप स्टूडेंट हैं, या आप कानपुर विश्वविद्यालय, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय, मेरठ विश्वविद्यालय, दिल्ली यूनिवर्सिटी, जिस भी विश्वविद्यालय के आप स्टूडेंट हैं, आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। यदि आपके कॉलेज में, आपके विश्वविद्यालय में ओ एम आर पेपर होते हैं तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो यह है, आप इसको अच्छे से वॉच करिएगा। ये सारे क्वेश्चंस आप देखिएगा, आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके पहले हमने Bsc Agriculture के सभी सेमेस्टर के जितने भी Old Paper हैं अपने चैनल पे सॉल्व करवा दिया है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। 2022-23 के जितने भी पेपर हैं हम सारे पेपर सॉल्व करवा दिए, वहां पे आप जाके देखें। उन्हीं पेपर से और 2024 के पेपर से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि आप Bsc Agriculture 1st semester के स्टूडेंट हैं तो जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो वहाँ पे प्लेलिस्ट ओपन होकर आ जाएगा। वहाँ पे हमने Bsc Agriculture 1st semester objective paper के नाम से एक प्लेलिस्ट बना दिया है, उसमें जितने भी Old Paper हैं आपके सेमेस्टर के सारे पेपर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पे यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए, क्योंकि विश्वविद्यालय से जुड़ी हर एक अपडेट और Old Paper और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन क्या है। तो भारत में कौन सा राज्य चावल उत्पादन में प्रथम है? तो इसका आंसर आपको पता होगा, यदि पता है तो फटाफट आप कमेंट करके बताइए कि इसका कौन सा चावल उत्पादन में प्रथम स्थान है। तो चावल उत्पादन में जो प्रथम स्थान है वो वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही होगा। अगला देखते हैं स्टूडेंट, भारत में कौन सा राज्य सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन करता है? तो जो सबसे ज़्यादा मूंगफली होता है कहाँ पे? गुजरात में होता है। और मूंगफली का बोटेनिकल नेम क्या है? एराइचिस हाइपोजिया। तो चलिए अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछ रहा है भारत का कौन सा राज्य गेहूं उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? ठीक है, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि क्या पूछ रहा है, भारत में कौन सा राज्य गेहूं उत्पादन में प्रथम स्थान है। तो गेहूं जो सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है कहाँ पर किया जाता है? उत्तर प्रदेश में। लेकिन आपको बहुत सा कन्फ्यूजन होता है, बहुत से बच्चे पंजाब में टिक कर देते हैं कि पंजाब है। तो मैं बताऊं, अगर ये पूछ लिया जाए कि भारत में पर हेक्टेयर सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो वो पंजाब है। यानी अगर हम पर हेक्टेयर की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो पंजाब में होता है। लेकिन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कौन सा राज्य है जहाँ पे प्रथम स्थान पर है प्रोडक्शन पे, तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर जाएगा वो यूपी है, उत्तर प्रदेश में किया जाता है सबसे ज़्यादा गेहूँ का उत्पादन। और आप ये कमेंट करके बताएंगे कि सीरियल क्रॉप्स का राजा किसे कहा जाता है, किंग ऑफ सीरियल क्रॉप्स, ये हमें कमेंट करेंगे आप सभी बच्चे जितने भी देख रहे हैं सारे बच्चे कमेंट करेंगे आप लोग। तो चलिए अगला क्वेश्चन से आपका मुर्रा नस्ल संबंधित है, तो ये मुर्रा नस्ल किससे संबंधित है? भैंस से है। अगला देखेंगे आप, भारत के किस राज्य में केसर की खेती की जाती है? तो जम्मू कश्मीर में केसर की खेती की जाती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला देखेंगे हम, गोल क्रांति संबंधित है तो किससे है? आलू से है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ पे है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। आप लोग देख पा रहे होंगे कितने अच्छे क्वेश्चन है, ये आपके भी एग्जाम में आएंगे जब आप वो अभी एग्जाम देने जाएंगे, ठीक है। आप लोग टेंशन न लें, ऐसा ही है। यही एक ऐसा पेपर है जहाँ पे आप 48, 49 नंबर ला सकते हैं और आप डेफिनेटली इतने नंबर आएंगे। ये पेपर आप 2024 का, 2023-24 का और 2022 का दोनों पेपर आपको देखना है, वो भी Heritage का जितने भी आपके सब्जेक्ट है, agronomy, horticulture, extension, agronomy, genetics, ठीक है, तो जितने भी सब्जेक्ट हों सबके Old Paper आपको चैनल पे मिल जाएंगे, तो आप उनको ज़रूर देखना है पहले, फिर ये आपको ये वीडियो देखना है, ठीक है, वो भी देखना है और ये भी देखना है, क्योंकि दोनों से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं। और जो भी हम इम्पोर्टेंट वीडियो डालें जब भी आपका एग्जाम आएगा, इसलिए कहते हैं कि आप चैनल को आप सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि हम एग्ज़ाम के एक दो दिन पहले आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक वीडियो अवेलेबल कराते हैं, तो उससे आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में कौन सी फसल तेल उत्पादन के लिए है? यहाँ पे दे रहा मूंगफली, भाई मूंगफली से भी तेल निकलता है, सरसों से भी होता है, सोयाबीन भी होता है। तो इसका जो आंसर जाएगा क्या होगा? उपरोक्त तो सभी। तो मूंगफली का बोटानिकल नेम क्या होता है? अराइचिस हाइपोजिया। और मस्टर्ड का, सरसों का क्या होता है? ब्रेसिका स्पीसीज। और सोयाबीन का ग्लाइसिन मैक्स। इन सभी के बॉटनिकल नेम है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। चलिए स्टूडेंट्स अगला देखते हैं, फसल की खेती की शुरुआत हुई थी, तो इन सब ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए सही होगा, पचहत्तर सौ बीसी के आसपास। अगला देखें क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछ रहा है, कौन सा राज्य हाल, हाल में ही भारत के धान के कटोरे के रूप में प्रसिद्ध है? तो ये क्या छत्तीसगढ़ है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा यहाँ पे। अगला देखेंगे आप, रतुन फसल पेड़ी सबसे ज़्यादा प्रचलित है, तो ये किसमें है? शुगर केन यानी गन्ने पे है, तो option number A correct answer होगा यहाँ पे। और गन्ने का बोटानिकल नेम क्या होता है? सेकेरम ऑफिसिनेरम। गेहूं का ट्रिटिकम एस्टिवम। और चावल का क्या होता है? चावल का क्या होता है? Oryza sativa. मस्टर्ड का क्या होता है, आप कमेंट करके बताएंगे हमें। चलिए स्टूडेंट अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कौन सी रबी ऋतु की फसल है? ये इसमें पूछ रहा है रबी की फसल है। देखो ये जो धान है आपका ये खरीफ का है, बाजरा भी खरीफ का है, गेहूं क्या है? ये आपकी रबी ऋतु की फसल है। जो अभी जो सीजन आ रहा है, जो आप फसल बोएंगे तो ये कौन सा सीजन चलेगा? रबी चलेगा। जो आपने अभी फसल हार्वेस्ट कर ली, जो जून जुलाई में बोई जाती है वो खरीफ ऋतु होती है। जो अभी आपके अक्टूबर नवंबर के आसपास जो फसलें बोई जाती हैं वो कौन सा होता है? रबी। और जायद जो आप गर्मियों में जैसे आप सब्जी वगैरह देखते हैं, लौकी भिंडा टिंडी टिंडा जो भी नदी के किनारे लगाते हैं जायद में, गर्मी में मई जून के आसपास, वो जायद ऋतु होती है। तो चलिए अगला देखेंगे आप, श्वेत क्रांति के जनक कौन है? यानी जो सफ़ेद क्रांति है उसके जनक कौन है? तो वर्गीज कुरियन है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे doctor Verghese Kurien, option number C correct answer होगा। तो डियर स्टूडेंट्स आपको कमेंट करके ये बताना है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है, the father of green revolution in India. आप कमेंट करके हमें बताएंगे the father of green revolution in India. देखिए हम आपसे भारत के जो हैं उनके बारे में पूछ रहे हैं ना, तो आप कमेंट जरूर करिएगा सब लोग। अगला है आपका विश्व मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मजदूर दिवस कब मनाया जाता है आपका? एक मई को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, R B, R V R I का पूरा नाम क्या है? तो इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन से देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या पूछ रहा है, किसान कॉल सेंटर, किसान कॉल सेंटर कब शुरू हुआ था? तो कब शुरू हुआ था ये? ये आपका दो हज़ार चार में, इक्कीस जनवरी दो हज़ार चार में इसकी शुरुआत की गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे आप, मनुष्य द्वारा खेती की जाने वाली प्रथम फसल है, यानी जो सबसे पहले जो मनुष्य द्वारा खेती की गई थी तो क्या आपका गेहूं और जौ, ट्रिटिकम एस्टिवम और होर्डियम वल्गेयर। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में कृत्रिम गर्भाधान कब शुरू हुआ? तो कब शुरू हुआ आपका? In Indian the Artificial insemination was started in, तो इंडिया में कब स्टार्टेड हुआ था? 1939 में, उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। Option number B correct answer होगा। अगला देखेंगे आप, सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन वाला राज्य, जो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न सीरियल्स क्रॉप्स का उत्पादन किया जाता है, तो कहाँ पे है वो? उत्तर प्रदेश है आपका। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, जीएमएच वनस्पतिक नाम है, ये आपका मक्के का है। बाकी इन सब का वनस्पतिक नाम हमने आपको बता दिया है। ट्रिटिकम एस्टिवम होता है गेहूं का, धान का ओराइजा सटाइवा, गन्ना का सिकेरम ऑफिसिनेरम होता है। अगला आप देखेंगे, भारत को किसके उत्पादन में प्रथम माना जाता है? केला उत्पादन में, आम उत्पादन में, पशु उत्पादन में, तो उपरोक्त सभी, क्योंकि इन सभी के उत्पादन में भारत को प्रथम स्थान प्राप्त है ना, केला और पशु। तो ये आपका जो आंसर फर्स्ट है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही होगा यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम डियर स्टूडेंट, फलों को पकाने के लिए जिम्मेदार हार्मोन है, तो ये यहाँ पे क्या है? एथिलीन है। अगला है आपका वर्तमान केंद्रीय कृषि मंत्री। तो देखिए यहाँ पे वर्तमान जो ये प्रेजेंट टाइम में पूछ रहा है, तो यदि हमने आपको पिछला जो पेपर heritage का सॉल्व करवाया है तो वहाँ पे भी हमने बताया होगा, तो ये नरेंद्र सिंह तोमर बताया होगा, क्योंकि उस टाइम पे वो कृषि केंद्रीय मंत्री थे, अब बदल गए हैं। तो आप लोग ऐसा ना कहें कि सर आपने पहले वो बताया अब आज ये बता रहे हैं, क्योंकि वो उस टाइम दूसरे थे, अब दूसरे हैं, तो बताना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, वर्तमान में, यानी अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आ गया तो वहाँ पे ऑप्शंस बदल जाएंगे। ये नरेंद्र सिंह तोमर की या इनकी जगह ये नाम आ जाएगा, जुड़ जाएगा शिवराज सिंह चौहान। तो अब जो प्रेजेंट टाइम में वर्तमान केंद्रीय कृषि मंत्री हैं वो शिवराज सिंह चौहान हैं। ये मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम थे, ये इसके पहले जो मध्य प्रदेश में सीएम थे तो शिवराज सिंह चौहान थे। अब वहाँ पे दूसरे कोई हैं, शायद मोहन यादव हैं, डॉक्टर मोहन यादव। तो इसका जो राइट आंसर होगा इन ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे जो होगा शिवराज सिंह चौहान है, ठीक है। तो ऑप्शन में नहीं, क्योंकि आपका Old Paper है 2023-24 का है, और ये जो वहाँ पे चेंजमेंट हुआ है वो अभी हुआ है, तो आप ये याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स आपका, वर्ल्ड फूड प्राइज कौन देता है? तो कौन देता है आपका world food prize? F A O, option number A यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे आप, राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना हुई थी, तो कब हुई थी ये? 2004 में, 18 नवंबर 2004 में किसान आयोग की स्थापना हुई थी। अगला देखेंगे 26 में क्या पूछ रहा है, फिरका विकास योजना का शुभारंभ हुआ था, तो ये 1946 में हुआ था। कब हुआ था? 1946 में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट, अगले में क्या पूछ रहा है ये, अगला है जो आपका मधुमक मधुमक्खी पालन को और क्या कहते हैं, यानी मधुमक्खी पालन को क्या कहते हैं? तो मधुमक्खी पालन क्या होता है? एपीकल्चर होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही होगा। लैक कल्चर में क्या होता है? हम लाख के कीड़ों का उत्पादन करते हैं। पीसी कल्चर में मछली उत्पादन करते हैं और वर्मी कंपोस्ट में आप वर्मी केचुआ उत्पादन करते हैं, यानी वर्मी खाद तैयार करते हैं ना। तो तीनों के बारे में अगर आए तो आप लिख देंगे। लाइक कल्चर में जो लाइक कल्चर है आपका, तो लाख के कीट का उत्पादन करते हैं। एपीकल्चर ये आपका मधुमक्खी पालन जो पूछ रहा है, और पीसी कल्चर में हम फिश का यानी मछलियों का पालन करते हैं, और वर्मी कल्चर में वर्मी कंपोस्ट यानी केचुए का उत्पादन करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन से देखते हैं। आईसीएआर के वर्तमान महानिदेशक कौन है? आईसीएआर के वर्तमान महानिदेशक कौन है? डॉक्टर हिमांशु पाठक आईसीएआर के, ठीक है। आई आईसीआर के जो वर्तमान में हैं वो डॉक्टर हिमांशु पाठक हैं। पहले ये थे डॉक्टर त्रिलोचन मोहपात्रा। अब इसके बाद आप ये ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही होगा, डॉक्टर हिमांशु पाठक है, इनको आईसीआर के वर्तमान निर्देशक बनाया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, भारतीय गन्ना अनुसंधान स्थित है, तो ये आपका लखनऊ में स्थित है। ये क्वेश्चन दोबारा आ चुका है। अगला देखेंगे, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? चलिए आप कमेंट करके बताइए इसका भारत का जो राष्ट्रीय फूल है वो क्या है? गेंदा है, गुलाब है, या कमल है, या कुमुदिनी है, लिली जिसे बोलते हैं, तो क्या है? तो जो भारत का राष्ट्रीय फूल है वो क्या है? ऑप्शन नंबर डी आपका कमल यहाँ पे होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे होंगे कि ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको बड़े अच्छे से देखिएगा। जैसे आप दो तीन बार आप वीडियो देख लेंगे तो आपको क्वेश्चंस अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। और Old Paper है, जो भी आपके पेपर रह गए हो आप हमें कमेंट करके बताइएगा चैनल पे देख के प्लेलिस्ट पे कि सर आपने भी ये पेपर अपलोड नहीं किया, तो हम उसको भी जल्दी अपलोड कर देंगे एक दो दिन बाद। क्योंकि देखिए पहले कॉलेज से पढ़ा के आना पड़ता है तो थोड़ा एक दो दिन का टाइम लग जाएगा, कल या परसों में। तो आप हमें कमेंट करके ये बताएंगे कि सर अभी आपने आप या जो भी जिस भी सब्जेक्ट का हमने पेपर अपलोड नहीं किया तो आप हमें बताएंगे, हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्दी आपको वो भी Old Paper अवेलेबल करा दें। और जितने भी आपके Old Paper पहले हमने 2022-23 के डाल दिया है उनको आप ज़रूर देखें, और ये दोनों पेपर देख के जाना है, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बनी है वो भी देखना है। जो स्टूडेंट किसी भी कारणवश क्लास नहीं आ पाते या उनकी कुछ भी समस्याएं हो सकती हैं, सबके घरों पे अलग-अलग समस्याएं हैं ना, किसी का कोई भी प्रॉब्लम है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, तो कोई बात नहीं, क्योंकि इस समय क्लास में डेढ़ दो सौ के आसपास ही बच्चे आते हैं, बाकी बहुत सारे बच्चे नहीं आते। तो आप लोग घर में बैठ के अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं।
जो जितने भी Old Paper आप लोग देख लीजिए दो साल के, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको प्रोवाइड कराए जाएं चैनल के माध्यम से वो आप देख लें, आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं डियर स्टूडेंट्स। खेती की एस आर आई विधि संबंधित है। एस आर आई विधि संबंधित है किससे? ज्वार से, कपास से, धान से, आलू से। तो किससे है? आपकी धान से है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ये खेती के एस आर आई होता क्या है? जो बिना पौधे के इसको खेत में लगा दे, मतलब आपको नर्सरी नहीं तैयार करना पड़ता धान के। जैसे आप नॉर्मल लगाते हैं तो पहले नर्सरी तैयार करते हैं, फिर इसको बाद खेत में लगाते हैं। जो एस आर आई विधि है उसमें आपको नर्सरी नहीं तैयार करना पड़ता, डायरेक्ट आपको खेत में धान लगा दिया जाता है। अभी आपने जो डायपोग विधि का नाम सुना होगा, जो डायपोग विधि है वो विदाउट सॉइल के तैयार की जाती है डायपोग विधि, और चौदह दिन के आसपास पूरी आपकी जो नर्सरी है वो कंप्लीट हो जाती है। तो ऐसे ये भी है आपका एस आर आई विधि, इसमें बिना पौध लगाए, बिना पौध यानी आपको नर्सरी तैयार नहीं करना, डायरेक्ट खेत में ही इसकी सोइंग होती है। तो इसको एस आर आई विधि जो है वो किससे? धान से रिलेटेड है। अगला है राष्ट्रीय प्रसार सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो इसको बताइए कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, जो अगला क्वेश्चन है आपका, कपास उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त मृदा, तो ये ब्लैक काली मिट्टी है। अगला क्वेश्चन है आपका, सी आर आई चरण किस फसल में सिंचाई के लिए सबसे महत्वपूर्ण है? तो ये यहाँ पे है व्हीट, गेहूं पे। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, ये कॉटन है, तो कॉटन का बोटेनिकल नेम क्या होता है? गॉसिपियम स्पीसीज। बाकी के हमने आपको बता दिया ना आगे। चलिए अगला क्वेश्चन से, अनाजों के राजा के नाम से किसको जाना जाता है? तो ये आपका गेहूं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हम किसान खाद के नाम से जानते हैं। यहाँ पे ये एक ऐसी, ऐसा नाइट्रेट है जो उदासीन होता है, यानी सॉइल पे इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो ये उदासीन होता है, इसमें नाइट्रोजन 25 से 26% नाइट्रोजन पाया जाता है और इसमें नाइट्रोजन अमोनिकल के रूप में होता है और इसमें नाइट्रोजन अमोनिकल के और नाइट्रेट दोनों के रूप में होता है और ये उदासीन होता है, यानी इसका सॉइल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो इसको हम किसान खाद से या कैन के नाम से भी जानते हैं, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को। अगला क्वेश्चन है आपका, तेईस दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो तेईस दिसंबर, सॉरी, तेईस दिसंबर को हम किसान दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आप ये बताएंगे तेईस दिसंबर को किनका जन्म दिवस है या पुण्यतिथि क्या है, या किन के उपलक्ष्य पे हम ये किसान दिवस मनाते हैं, ये हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।
ठीक है, चलिए अगला स्टूडेंट अगला देखते हैं, ट्रिपल क्रॉस है तो ये गेहूं और राई का है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप, नाफेड की स्थापना कब हुई थी? तो ये कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ अट्ठावन में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे, गन्ने का घातक रोग, ये लाल सड़न, red rot, option number B यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है हॉर्टिकल्चर शब्द की उत्पत्ति हुई थी तो लैटिन भाषा से, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से आपका, भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? तो ये बिहार सोनपुर में लगता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा इसका। अगला, नाबार्ड की स्थापना हुई थी, तो नाबार्ड की स्थापना जो बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी की हुई थी, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा यहाँ पे आपका। भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय, तो भारत का जो पहला कृषि विश्वविद्यालय है GB Pant university of agriculture and technology, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी राइट आंसर होगा। ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ साठ में हुई थी। हरित क्रांति की अवधि क्या है? ये आपका ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए नंबर सही होगा, उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी सेवन के बीच में होती। अगला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, एन बी पी जी आर स्थित है, तो ये कहाँ पे स्थित है? नई दिल्ली पे है। National bureau of plant genetic resource, ये कहाँ पे? न्यू दिल्ली पे है। अगला क्वेश्चन आप देखें, गुड़गांव परियोजना किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये आपका स्पेंसर हैच के द्वारा शुरू हुई थी, option number B right answer है यहाँ पे। अगला देखेंगे, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। डियर स्टूडेंट्स आप बताएंगे कि पाँच जून को क्या मनाया जाता है, कमेंट करके आप बताएंगे अब इसका पाँच जून को क्या मनाया जाता है। सारे बच्चे जितने भी देख रहे हैं आप ये ज़रूर कमेंट करके बताएं कि पाँच जून को कौन सा दिवस क्या मनाया जाता है, कमेंट करके आप बताएंगे हमें। आप सभी की कमेंट हम पढ़ेंगे, देखेंगे या कि आप कैसे रिप्लाई क्या दे रहे हैं। तो चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन से देखते हैं, कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन एजेंसी योजना की शुरू की गई थी, तो कब की गई थी? दो हज़ार पाँच और छः में, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से देखेंगे, आई सी ए आर की स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी, option number D right answer होगा यहाँ पे। अगला है प्रमुख green house gas methane, C F C, carbon dioxide, उपरोक्त सभी, तो ये सभी ग्रीन गैस हैं, तो यहाँ पे option number D right answer होगा। अगला देखेंगे, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ साठ में हुआ था, जो आपका भी इसके पहले भी क्वेश्चन आ चुका ना आगे, वही उन्नीस सौ साठ में हुआ था। ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है।
अगला देखेंगे आप, द्वितीय सिंचाई आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुई थी। अगला क्वेश्चन से आपका हरित क्रांति संबंधित है, तो हरित क्रांति किससे संबंधित है? अनाज से। तो अभी आप कमेंट करके बताएंगे कि father of green revolution in India, India में कौन है, वर्ल्ड में कौन है, दोनों के आप नाम हमें कमेंट करके बताएंगे फटाफट सब लोग जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं। श्वेत क्रांति संबंधित है, तो ये श्वेत क्रांति किससे भाई? दूध से है, मिल्क, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। सुनहरी क्रांति संबंधित है, ये आपके हॉर्टिकल्चर से है, option number A right answer होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन से आपका गुलाबी क्रांति संबंधित है, ये किससे? प्याज और जो झींगा दो से संबंधित है, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला, वर्तमान समय में भारत का कुल कृषि उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है, option number B right answer होगा। अगला है एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति हुई, तो लैटिन शब्द से, ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ ऋतु की है? तो खरीफ ऋतु में क्या है आपका? धान आता है, बाकी ये सब किसकी हैं? रबी की हैं, गेहूं, चना, मटर। मटर का बोटानिकल नेम क्या होता है? पाइसम सेटाइवम। और चने का क्या होता है? साइसर एरिटिनम। गेहूं का टेट्रिकम एस्टिवम। इनके आप साथ साथ बोटानिकल नेम भी याद करते जाएं। तो डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख पा रहे हो कि बहुत ही ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, आप इनको अच्छे से तैयार करके जाएं। आप एक बार देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, बहुत सारा आपको कन्फ्यूजन होगा, इसलिए आप दो से तीन बार इन क्वेश्चंस को रिवाइज करें अच्छे से, तभी एग्ज़ाम में आप एक अच्छा स्कोर ला पाएंगे, अच्छे नंबर ला पाएंगे। तो आप यही सब्जेक्ट नहीं, जितने भी आपके सब्जेक्ट है, एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर, एक्सटेंशन, इन सभी के जो Old Paper हैं वो हमने सॉल्व करवा दिया है। आपको इसी चैनल पे, आपके अपने चैनल पर सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे Old Paper के। और 2023-24 के हमने पेपर सॉल्व करवा दिया है, और जो भी पेपर रह गए हैं वो भी करवा देंगे। आप हमको बता दीजिएगा कि ये पेपर रह गए हैं, तो सारे पेपर हम सॉल्व करा देंगे, क्योंकि इनसे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपके एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इन्हीं दोनों पेपरों से पूछे जाएंगे, तो इनको आप अच्छे से तैयार कर लें। तो डियर स्टूडेंट्स, जिन अभी आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो फटाफट सब लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई, है ना। आप लोगों के लिए इतना अच्छा कंटेंट लेके आते हैं, पेपर सॉल्व करते हैं ना, तो टाइम लगता है, तो आप इतना तो कर ही सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर दें कि वो लोग भी देख लें।
तो चलिए अगला क्वेश्चन से देखते हैं हम, विटामिन ए का प्रचुर स्रोत कौन है? तो विटामिन ए का क्या है? आम, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय दलहनी, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? कानपुर में, option number B correct answer होगा। अगला देखेंगे हम, भारतीय हरित क्रांति कहाँ से शुरू की गई थी? तो ये आपका पंतनगर से शुरू की गई थी, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला है आपका भारतीय हरित क्रांति के जनक, तो कौन है भाई? एम एस स्वामीनाथन, ये हरित क्रांति के जनक है। अगला देखेंगे, शाहीवाल एक भारतीय नस्ल है, तो किसकी है? गाय की है, option number A right answer होगा। अगला देखेंगे, भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? मिश्रित खेती अपनाई जाती है भारत में सबसे ज़्यादा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती की जाती है? तो दियारा खेती की जाती है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे। अगला देखेंगे आप 69 नंबर क्वेश्चन से आपका, भारत में झूमिंग खेती किन क्षेत्रों में होती है? तो ये आपके पूर्वोत्तर प्रदेशों में, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला है, सब्जियों की खेती कहलाती है, तो ओलेरीकल्चर, ऑप्शन नंबर बी है यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। अगला है, बीटी कल्चर किससे संबंधित है? तो बीटी कल्चर क्या है? अंगूर की खेती से संबंधित है आपका बीटी कल्चर। अगला है, एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो एग्रोनॉमी ग्रीक भाषा से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, आईसीएआर का मुख्यालय कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली पे है। और आप लोग ये कमेंट कर पाए बताएंगे हमें आई ए आर आई ये कहाँ पे स्थित है। तो डियर स्टूडेंट सभी लोग आप कमेंट करके बताएंगे। हम सभी के आपके जितने भी कमेंट होते हैं सबके कमेंट पढ़ते हैं, देखते हैं कि आई ए आर आई का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे स्थित है, ये हमें बताएंगे। और साथ-साथ ये भी आप बताएंगे कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, आप किस कॉलेज से, कॉलेज के स्टूडेंट हैं, आप कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। तो डियर स्टूडेंट्स चलिए अगला वीडियो, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, आईसीएआर के पहले निर्देशक कौन है? तो डॉक्टर बी पी पाल हैं जो आईसीएआर के पहले निर्देशक। अगला है आपका, फलों और सब्जियों के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो सेकेंड है फलों और सब्जियों में, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, चलिए हाँ इतने ही क्वेश्चन है क्योंकि इस विश्वविद्यालय में 75 ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स जैसा कि आपने देखा कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से इन क्वेश्चंस को रिवाइज करिएगा, ये आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो लाइक कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।